नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए, आज हम डिस्कस करेंगे 6 नवंबर का The Hindu Newspaper और पीआईबी का इंपॉर्टेंट Current Affairs. पीआईबी आपको पता है सरकार की सरकारी वेबसाइट है और हमारा करंट अफेयर आपके सभी एग्जाम के लिए काम का रहेगा, चाहे UPSC का कोई एग्जाम हो, किसी भी राज्य का PCS हो, कोई भी वनडे एग्जाम हो, और फ्री में पीडीएफ आपको Telegram चैनल पे अवेलेबल होंगी। देखिए, सबसे पहले बात करेंगे टार्डिग्रेड्स के बारे में। टार्डिग्रेड्स जो है वाटर बियर्स या मॉस पिगलेट्स के नाम से भी इनको जाना जाता है। देखिए पिक्चर में यहाँ पे आप बिल्कुल इनको देख पाएंगे। ये आपको terrestrial, marine, fresh water environment में आर्कटिक से लेके अंटार्कटिका तक, बिल्कुल ग्रेट डेप्थ से लेके एल्टीट्यूड, मतलब हर जगह ये आपको देखने को मिल सकते हैं बिल्कुल। और ये बिल्कुल विद स्टैंड एक्सट्रीम रेडिएशन झेल सकते हैं, हीट को झेल सकते हैं, कोल्ड में भी रह सकते हैं और बिना खाए डिकेड्स विदाउट फूड भी बिल्कुल रह सकते हैं। तो ये पिक्चर बिल्कुल आप देख पाएंगे कैसे क्या टॉर्डिग्रेड्स दिखाई देते हैं। <coughs> नेक्स्ट हम बात करेंगे बॉक्सर मनदीप जांगड़ा। ये जीतते हैं वर्ल्ड बॉक्सिंग फेडरेशन का सुपर जो टाइटल है, इसको बिल्कुल जीत लेते हैं। तो ये थोड़ा सा नाम याद रखना वनडे एग्जाम के लिए, क्योंकि पीआईबी में ऐसी वाली जो न्यूज़ होती है ना वो डायरेक्ट इंपॉर्टेंट बन जाती है वनडे एग्जाम के लिए। स्पेशली बात करें SSC या बैंक से संबंधित जो पेपर होते हैं उनमें ऐसी चीज़ें डायरेक्ट देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे महासागर के बारे में। देखो महासागर के बारे में बात करें ना, मैरीटाइम, देखो कई बार ऐसा होता है महासागर में पूछ लेंगे ए का मतलब क्या है या फिर जी का मतलब। अब ए मान लिया यहाँ पे थ्री टाइम्स देखने को मिल रहा है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे क्या पूछेंगे आपसे कि जी का मतलब क्या है, एस का मतलब पूछ लेंगे, है ना। तो ऐसी वाली चीज़ें तो आपको ध्यान रखना है कि इसमें महासागर में इसका जो फुल फॉर्म है स्पेशली एम मीन्स यहाँ पे मैरीटाइम है, heads for active security and growth for all in the region, ठीक है। तो ये एक बार थोड़ा सा ध्यान रख लेना, बाकी तो इसका मेनली काम ही ऐसा है, जो नाम है ऐसा ही, बाकी कुछ भी नहीं है इसमें इतना स्पेशल। ये जो इनिशिएटिव है ये इंडियन नेवी के द्वारा स्टार्ट किया जाता है, लेके आया जाता है और ये बिल्कुल कंडक्टेड है बाई एनुअली, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसी के साथ में नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे थर्ड वर्ल्ड सोलर रिपोर्ट के बारे में। देखो ये जो रिपोर्ट है ये लेके आई जाती है इंटरनेशनल सोलर अलायंस के द्वारा। और प्यारा भारत में अगर हम कहें किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर के बारे में, तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस का जो हेडक्वार्टर है वो बिल्कुल गुरुग्राम हरियाणा में है, ठीक है। अब आप कमेंट करके बताओ कि ये कौन से साल बन के मतलब बनता है, ठीक है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस कौन से साल बन के निकल के आता है, तो आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे India to launch European Union's solar observatory satellite Proba three, ठीक है। जो नाम है ना ये, ये आपको ध्यान रखना है कि ये किसका है, यूरोपियन यूनियन का है, ठीक है। सोलर ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट है। प्यारा भारत इसको I think दिसंबर के आसपास लॉन्च करेगा। तो ये कंफर्मेशन आई भारत की तरफ से भी, इसी वजह से चर्चा में आया, न्यूज़ में देखने को मिला था, ठीक है।
उसके बाद में गाइज हम बात करेंगे यहाँ पे अरब मगरेब यूनियन के बारे में। देखो ये जो यूनियन है ये एक, अ, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक यूनियन ट्रेड एग्रीमेंट है। इसको फाउंड किया जाता है माराकेश, जो मोरक्को में पड़ता है, 1989 में, ठीक है। और इसके जो मेम-, मेंबर स्टेट हैं वो हैं अल्जीरिया है, लीबिया है, मॉरिटानिया है, मोरक्को और तुनिशिया। कई बार ये होता है, देखो ऐसे वाले जो भी यूनियन या कुछ ऐसे ऑर्गेनाइजेशन जो हमें ये लगता है कि ये बिल्कुल ही हिडन है और इसके ऊपर पूछा नहीं जाएगा सवाल, यूपीएससी ऐसा सरप्राइज 5 से 10 क्वेश्चन में हर साल देती है जो बिल्कुल सरप्राइज क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं पेपर में, ठीक है। तो ध्यान रखना है, कुछ भी नहीं छोड़ना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे एशिया पैसिफिक क्लाइमेट रिपोर्ट 2024 के बारे में। एक इस रिपोर्ट का मैं कटआउट भी बिल्कुल शेयर कर दूंगा, तो आप बिल्कुल हमारे Telegram channel daily The Hindu notes पर जाके एक बार चेकआउट कर लेना। तो एशिया पैसिफिक क्लाइमेट रिपोर्ट 2024 जो आती है, एशियन डेवलपमेंट बैंक इस रिपोर्ट को बिल्कुल लेके आता है, तो आपको ध्यान रखना है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स है, जैसे कि 36 आउट ऑफ 44 जो इकोनॉमीज है एशिया में have set net zero emission targets. Just you have to remember it, because ऐसा जो इंपॉर्टेंट डाटा होता है वो एग्जाम में डायरेक्ट देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। दूसरी बात यहाँ पे हम दूसरा अगर बात करें तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, under high and green house gas emission the APEC region could see 17% reduction in GDP by 2070। वैसा देखो इस रिपोर्ट में इतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, but you have to remember about this report that this report is released by Asian Development Bank. और इसके बारे में, बैंक के बारे में अगर बात करें तो इसका हेडक्वार्टर आपको पता होगा मनीला, मनीला में है बिल्कुल, फिलीपींस, ठीक है। कब निकल के आता है ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है गाइज। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे यूपीएससी के द्वारा कुछ सवाल पूछे गए हैं। देखो यहाँ पे ये टेंशन मत लेना कि सर आपने तो 6-7 ही न्यूज़ कवर करवाई है आज। भैया जो चर्चा में रहेगा वही मैं लेके आता हूँ, बाकी जो होंगी वो रिपीटेड न्यूज़ हैं तो वो आपको मिल जाएंगी। हमारी जो पीडीएफ है डेली The Hindu नोट्स करके हमारा Telegram channel है, वहाँ से डाउनलोड कर लिया करो। हमारे सारे मंथ के पीडीएफ ऑलमोस्ट अपलोड हैं। English माध्यम का अक्टूबर का नहीं है, वो अक्टूबर का अभी थोड़ी देर में अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। और इनके मंथली वीडियो भी जल्द से जल्द डाल दिए जाएंगे, तो आपको ध्यान रखना है। अब हम दिखाते हैं आपको, देखिए 2019 में सवाल पूछा गया था, कोल एक दो दिन पहले चर्चा में था, हमने भी डिस्कस किया था कोल को। क्यों कोल इंडिया लिमिटेड कौन से उसमें प्रवेश कर गया वो फिर 50वां साल में, ठीक है। तो इसी वजह से करके चर्चा में आया था, तो हमने बात की थी। अब देखो हमने ये भी बताया था आपको उस टाइम पे कि कोल सेक्टर जो है कुकिंग और नॉन कुकिंग दोनों का जो नेशनलाइजेशन हुआ था 1971 से 73-74 तक हुआ था, ठीक है, दोनों को दो फेज में अगर बात करें तो। तो ये पहला ऑप्शन दे रखा है कि coal sector was nationalised by the government of India under Indira Gandhi, बिल्कुल उस टाइम पे इंदिरा गांधी थी, ठीक है। तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है, दोनों ऑप्शन यहाँ पे गलत नजर आएंगे। तो बिल्कुल आप यहाँ से देखो ये भी कर सकते हो कि तीसरा देखो यहाँ पे ऑप्शन देखो, till recently India imported coal to meet the shortage of domestic supply but now India is self sufficient in coal production. तो ऐसे वाले जो सब स्टेटमेंट होते हैं वो एब्जर्ड टाइप के होते हैं, तो वो ज़्यादातर आपको गलत ही देखने को मिलेंगे। जब आप तीसरे को निकाल दोगे ना तो आपके पास कुछ भी नहीं बचेगा, सॉरी <coughs> ठीक है। नेक्स्ट सवाल के बारे में अगर हम बात करें, 2015 में यूपीएससी के द्वारा ये सवाल भी बिल्कुल पूछा गया है कि स्टील प्रोडक्शन इंडस्ट्री जो है वो रिक्वायर करती है इंपोर्ट ऑफ, बिल्कुल कुकिंग ऑयल का, कोल का, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, अब यहाँ पे एक सवाल दिखाते हैं 2024 में अभी लेटेस्ट सवाल है। और सबसे खास बात मैं आपको इसीलिए बोलता हूँ कि न्यूज़पेपर रीड किया करो। क्यों बोलता हूँ ये बात आपको, क्योंकि न्यूज़पेपर से डायरेक्ट पेपर में एग्जाम में सवाल देखने को मिलते हैं। अब यही वाला जो सवाल UPSC Civil service prelims में पूछा गया था, ये जून में I think 10 जून को चर्चा में The Hindu में आया था। जो मैगजीन टाइप करके एक दो पेज आते हैं ना The Hindu में, उनमें मेंशन था ये, और एज it is ये वाली लाइन भी मेंशन थी कि भैया लार्जेस्ट जो कोकोआ प्रोड्यूसर है वर्ल्ड में वो कौन-कौन से देश, तो ये मेंशन था एज it is. तो ऐसी चीज़ों को ध्यान में रखना है। कोई सजेशन सुझाव रहता है तो नो डाउट आप मुझे कमेंट या मेल कर सकते हैं। मिलेंगे नए दिन के साथ। Wish you all the best.